नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ जोधपुरी काबुली चावल। अब सरल भाषा में कहो, जैसे हम वेज बिरयानी बनाते हैं, ये जोधपुर की बिरयानी आप मानकर चल सकते हैं। ये इतनी गज़ब की लगती है ना। अब देखो, बिरयानी मतलब बासमती चावल, थोड़े से बड़े चावल ही अच्छे लगते हैं, तो मैंने ये दो कप बासमती चावल ले लिए हैं। इसे हम अच्छे से दो से तीन पानी से वॉश कर लेंगे। उसके बाद एक और पानी इसके अंदर डालकर इसे हम दस मिनट तक भिगो के रखेंगे। दस मिनट के बाद गैस को ऑन करके एक कढ़ाई रख देनी है और इसमें आपको डालना है पानी। तो मैंने इसके अंदर तीन से चार ग्लास जितना पानी डाला है, दो छोटी वाली हरी इलायची, दो लौंग और पानी में अच्छा उबाल आने देना है आपको। नमक भी मैंने डाल दिया स्वाद के अनुसार। अब ये वॉश के आपको चावल डाल देने हैं, जैसे ही पानी में उबाल आ जाए और इसे आपको पकाना है। तो इसे आपको जैसे हम वो वाले चावल पकाते हैं ना, वैसे नहीं पकाना है। इसे आपको सिर्फ अस्सी प्रतिशत तक ही पकाना है, एटी परसेंट ही कुक करना है। और अस्सी प्रतिशत तक लगभग छः से सात मिनट में पक जाते हैं दो कप जितने चावल। उसके बाद इसे छन्नी में निकाल लेना है और इसे बाहर रखकर ठंडा होने देना है। जब तक यहाँ पर मैंने एक शिमला मिर्च, तीन प्याज, चार आलू और दो गाजर, देखो इन सभी को मैंने छील कर गोल गोल काट लिया है। और यहाँ पर ना मैंने छः से सात ब्रेड के स्लाइसेस को टुकड़ों में काट लिया है, ब्रेड को टुकड़ों में काट लिया है। एकदम अच्छे गरम तेल में आपको ये टुकड़े डालने हैं ब्रेड के और इस तरह से सुनहरे हो जाए तब तक इसे फ्राई करना है, यानी कि तलना है। फिर इसे आपको एक प्लेट में निकाल लेना है। अब वही अच्छे गरम तेल में हमें डालने हैं आलू के टुकड़े। तो ये कच्चे आलू को मैंने छील कर गोल गोल टुकड़ों में काट लिया और ज़्यादा मोटे टुकड़े मत काटना, पतले पतले काटना। ये भी हल्के से हो जाए ना इस तरह से फ्राई, तो इसे भी आपको निकाल लेना है। वही तेल में आपको शिमला मिर्च भी डाल देना है और इसे भी अच्छे से तलना है। ज़्यादा नहीं तलना है सब्जियों को, बस हल्का हल्का समझ लीजिए थोड़ा सा सुनहरे, थोड़े से क्रिस्पी हो जाए तब तक ही। इसी के साथ मैंने ये गाजर को भी डाल दिया। गाजर को भी मैंने गोल गोल ही काटा है और ये भी हल्की सी हो गई फ्राई, तो मैंने इसे भी निकाल लिया। अब ये प्याज हम डाल देंगे और प्याज को भी ज़्यादा लाल होने तक मत फ्राई करना, बस हल्का सा इस तरह से हो जाए ना तो इसे भी निकाल लेना और वही प्लेट में रख देना है। तो सब्जियां और ये ब्रेड दोनों हमें अच्छे से तल ली है। अब गैस को ऑन करके मैंने एक कढ़ाई रख दी है। इसमें मैंने डाला है दो से तीन चम्मच तेल। जैसे ही तेल गर्म हो जाए ना तो चौथाई चम्मच जीरा डाल दिया है, एक तेज पत्ता और यहाँ पर ना मैंने दो से तीन टमाटर को अच्छे से पीस लिया था तो वो डाल देंगे और इसे अच्छे से भूनेंगे लगभग दो से तीन मिनट के लिए। फिर नमक स्वाद के अनुसार आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी चम्मच धनिया पाउडर डालकर अच्छे से इसे हमें दो से तीन मिनट के लिए भूनना है।
और फिर भी आप चाहें तो नमक और मसाले अपने स्वाद के अनुसार डाल सकते हैं। फिर इसके अंदर हमें आधा कप दही डाल देनी है और अब लगातार चलाते हुए भूनना है। रुकना बिल्कुल भी नहीं कभी कभी दही फट सकती है, इसलिए लगातार एक से दो मिनट तक अच्छे से चलाना। अब ये सारी तली हुई सब्ज़ियाँ इसके अंदर आपको डाल देनी है। अच्छे से मिलाते हुए दो मिनट तक पकाना है। दो मिनट के बाद इसमें से आधा आपको निकाल लेना है एक प्लेट के अंदर। देखो, इस तरह से निकाल लीजिए और आधा कढ़ाई में रखें। आँच बिल्कुल धीमी रख देनी है। अब ये जो पके हुए चावल थे, इसके ऊपर इस तरह से डालने हैं और ये जो हमने निकाल के रखी थी प्लेट में सारी सब्ज़ियाँ, थोड़ी सी इसके ऊपर डालते जाएँ और इसी के साथ ये तले हुए ब्रेड के टुकड़े और ये मैंने कच्चे टमाटर ले लिए हैं। ये मैंने गोल गोल काट लिए तो इसे भी हम रख देंगे। इसी तरह से हम ये जो सारी प्रोसेस है उसे दोहराते जाएँगे, रिपीट करते जाएँगे। फिर से मैंने चावल रख दिए, ये सब्ज़ियाँ, ब्रेड के टुकड़े और इसी के साथ ना मैंने ये रख दिया टमाटर के टुकड़े गोल गोल ही काटे हैं। उसके साथ ही मैंने ले लिया चौथाई कप दूध, ये उबला हुआ दूध है। इसके अंदर मैंने डाल दिया हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच। तो ये जो हल्दी वाला दूध है हम डाल देंगे। आप केसर भी डाल सकते हैं हल्दी की जगह पर। एक बड़ा चम्मच घी को इस तरह से हम डालेंगे और ढककर धीमी आंच पर इसे हम पाँच से छः मिनट के लिए पकाएँगे। लगभग पाँच से छः मिनट हो चुके हैं और धीमी आंच पर ही पकाना बनकर तैयार है ये जोधपुरी special kabuli चावल। सच बता रहे, आपको देखने में अजीब लग रहा होगा और सबसे बड़ा आपको एक क्वेश्चन आ रहा होगा कि ये ब्रेड क्यों, पर आप एक बार इसे खा के देखिए, आपको बहुत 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 ही अच्छा लगेगा इसे खाकर। तो बनाएं और कमेंट्स बताएं वीडियो कैसी लगी और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you for watching.